Assalamu alaikum and welcome to this video series on taxpayer awareness by befiler.com, your digital tax advisor. जैसे कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि हम इस सीरीज़ के अंदर जो Tax Laws Second Amendment Ordinance 2021 के ज़रिए मेजर चेंजेस मुतारिफ़ किए गए उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे और उनकी क्या ब्रॉडर इम्प्लीकेशंस हैं उसका ज़रा हम यहाँ पे एक तज़किरा करेंगे। एक बड़ी अहम अमेंडमेंट जो कि इस ऑर्डिनेंस के थ्रू लाई गई वो ये लाई गई है कि आ, कुछ ऐसी इनकम स्ट्रीम्स थी, कुछ ऐसे क्लासेस ऑफ पर्सनस थे आ, जिनकी इनकम को ब्रॉड एक एग्जेम्पशन फ्रेमवर्क के अंदर लाया गया था और उनको ब्रॉड बेस्ड एग्जेम्पशंस दी गई थी। इस अमेंडमेंट के ज़रिए उन एग्जेम्पशंस को अब एक 100% Tax Credit regime के अंदर ट्रांसपोज किया गया है, 100% Tax Credit regime के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया है। अच्छा, इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है ब्रॉडली, पहले तो उसे ज़रा समझना ज़रूरी है। जो कि जो एक ब्लैंकेट एग्जेम्पशन है उसके साथ बहुत सारी कंडीशंस अटैच नहीं होती। कुछ कंडीशंस हालांकि ज़रूर होती हैं in terms of time, in terms of some other matters for example, लेकिन बहुत ज़्यादा ब्रॉड कंडीशंस बहरहाल उसके साथ अटैच नहीं होती। जबकि जो एक Tax Credit regime है उसमें मेजर डिफरेंस ये है कि एक जो एग्जेम्पशन वाली कंडीशंस हैं वो तो अपनी जगह, लेकिन कुछ और टैक्स कंप्लाइंस के हवाले से, कुछ डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से काफ़ी एक डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कि आपने फॉलो करनी होती हैं। उसके बाद ही फिर आपको जो पहले वाली 100% एग्जेम्पशन थी टेक्निकली उसके इक्विवेलेंट आपको जो है वो ज़ीरो टैक्स लाइबिलिटी इस केस में भी अराइज होती है। अगर फाइनेंशियल टर्म्स में देखा जाए तो दोनों में डिफरेंस नहीं है, क्योंकि दोनों में ही अल्टीमेटली आपकी लाइबिलिटी ज़ीरो होनी होती है इंक्लूडिंग your minimum tax. लेकिन डिफरेंस कहाँ पे आ जाता है? डिफरेंस आ जाता है कंप्लायंस रिक्वायरमेंट्स के केस में। तो ये एक ब्रॉड डिफरेंस है between exemption and 100% Tax Credit regime. एक इंपॉर्टेंट बड़ी इनकम स्ट्रीम जिसको ट्रांसपोज किया गया from 100% tax exemption to your 100% Tax Credit, वो है export of computer software, IT services and IT enabled services. Previously इस एग्जेम्पशन को clause 133 of part 1 of second schedule के अंदर बताया गया था और इसके साथ जो कुछ, जैसे मैंने आपको बताया कि एग्जेम्पशन के साथ भी कुछ माइनर कंडीशंस होती हैं, तो जो कंडीशंस यहाँ पे मेंशन थी उसमें ये बताया गया कि अगर आप Export करते हैं किसी चीज़ को, नंबर वन कंप्यूटर Software को, दूसरा अगर आप Export करते हैं IT service या IT Enabled Services को। अच्छा, जो IT service and IT Enabled Services हैं इनको वहाँ पे डिफ़ाइन किया गया था। IT Services से क्या मुराद है? ये वो सर्विसेज हैं जो प्योर डीप टेक या एक hard I would say IT से परटेन करती हैं। जैसे आपकी Software डेवलपमेंट है, Software मेंटेनेंस है, नेटवर्क डिज़ाइन है, वेब डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट है, वेब होस्टिंग है। ये तमाम चीज़ें हैं जो स्पेसिफिकली बड़ी जो है वो आपकी IT से परटेन करती हैं। अच्छा, फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो IT enabled service के अंदर डिफ़ाइन की गई हैं जो कि प्योरली मे बी IT से परटेन ना करती हों, लेकिन बहरहाल IT के ऊपर वो हैविली रिलाई ज़रूर करती हैं। जैसे इनबाउंड आउटबाउंड कॉल सेंटर्स हैं, मेडिकल ट्रांसक्रिप्शंस हैं, जैसे रिमोट मॉनिटरिंग है, ग्राफिक डिज़ाइन है, अकाउंटिंग एंड एचआर सर्विसेज का Export है, ये तमाम सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। तो फर्दर इसमें ये कहा गया था कि ये तमाम सर्विसेज को एग्जेम्प्ट किया जा रहा है सब्जेक्ट टू the condition कि इससे जो आप रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं Export का, उसका कम अज़ कम अस्सी फ़ीसद, एटी परसेंट आप पाकिस्तान में ले आ रहे हैं थ्रू नॉर्मल बैंकिंग चैनल्स। यानी ऑब्जेक्टिव ये था कि इसके थ्रू जो फॉरेन एक्सचेंज जनरेट होगा वो पाकिस्तान में रेमिट किया जाएगा and that too through formal banking channels. तो कम अज़ कम अस्सी परसेंट ये पाकिस्तान में आ गया। और फिर इसके साथ एक टाइमलाइन भी अटैच थी कि ये एग्जाम्पशन आपको हम देंगे up till thirty June two thousand twenty five. ये प्रीवियसली कम थी, फिर ईयर ऑन ईयर इसको एक्सटेंड कर दिया जाता था because the regulators also realise कि IT sector is very important for the development of our economy और फॉरेन रिजर्व्स के लिए और एक फॉरवर्ड एक थिंकिंग के लिए बहुत ज़रूरी था कि IT sector को स्टिमुलेट करने के लिए ये एडवांटेजेस दिए जाए। सो टाइमलाइन इसके अंदर क्या दी गई, up till thirty June two thousand twenty five. वैसे it was expected कि ये 2025 के बाद भी इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, लेकिन बहरहाल अब तो इसकी जो स्कीम है उसे ही चेंज कर दिया गया। अच्छा, अब ये कहा गया है कि ये अब आपको एग्जेम्पशन नहीं दी जाएगी बल्कि आपको 100 परसेंट Tax Credit दिया जाएगा on again export of computer software, IT services and IT enabled services. इसमें जो प्रीवियस कंडीशन है वो तो बहरहाल अपनी जगह एग्जिस्ट करेगी, यानी क्या कि आप up to 80 percent of your foreign exchange आप पाकिस्तान में ले आते हैं थ्रू नॉर्मल बैंकिंग चैनल, लेकिन इसके साथ कुछ और भी फर्दर कंडीशंस अटैच कर दी गई हैं। वो कौन सी कंडीशंस हैं, वन बाय वन ज़रा हम उसको देख लेते हैं। So number one condition is कि आप अपना सालाना जो टैक्स रिटर्न है वो आप फाइल करेंगे। नंबर टू is कि जहाँ जहाँ जिस जिससे आपने टैक्स कलेक्ट करना था, विदहोल्ड करना था, वो आपने उनसे विदहोल्ड किया, कलेक्ट किया और आपने एफबीआर में डिपॉजिट कर दिया। तीसरी कंडीशन ये है कि आप पिछले टैक्स ईयर से पर्टेनिंग जो विदहोल्डिंग टैक्स स्टेटमेंट्स हैं वो आप फाइल करेंगे with FBR. And the fourth and final condition is कि आप जो रेलिवेंट टैक्स ईयर है उसके सेल्स टैक्स रिटर्न्स फाइल करेंगे।
अच्छा अब आप यहाँ पे नोट करेंगे कि ये जो चारों कंडीशंस हैं, ये ऐसी कंडीशंस हैं जो कि प्रीवियसली भी you were required to do it अगर आप आ, अगर आप फॉर एग्जांपल एक कंपनी थे, पहले भी आप IT Export कर रहे थे IT enabled services के ऊपर काम कर रहे थे तो ये चार कंडीशंस ऐसी थी जो इन एनी केस आपने फॉलो करनी थी। टैक्स रिटर्न आपने पहले भी अपना फ़ाइल करना था। जो अब अगर आप विदहोल्डिंग एजेंट थे फॉर एग्जांपल आप कंपनी थे तो इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी लिमिट अगर आप एक इंडिविजुअल या पार्टनरशिप के अंदर काम कर रहे थे तो तो when your revenue exceeds a certain limit तो फिर आप क्या बन जाते हैं एक विदहोल्डिंग एजेंट आपके ऊपर विदहोल्डिंग की मैंडेटरी रिक्वायरमेंट हो जाती है। अगर फॉर एग्जांपल आप किसी से गुड गुड्स परचेज करते हैं या फॉर एग्जांपल आप किसी से सर्विसेज प्रोक्योर करते हैं तो आप एक विदहोल्डिंग एजेंट बन गए थे। जब आप विदहोल्डिंग एजेंट बन गए तो आपके ऊपर मैंडेटरी रिक्वायरमेंट थी कि आप ये विदहोल्डिंग ऑफ टैक्स भी करेंगे और आप ये जो विदहोल्डिंग स्टेटमेंट्स हैं उनको फाइल भी करेंगे, यानी दूसरी और तीसरी कंडीशन भी आपने पहले फॉलो करनी थी। फिर चौथी कंडीशन क्या है कि आपने अपने सेल्स टैक्स रिटर्न्स फाइल करने थे। अच्छा ये भी एक mandatory requirement in any case थी इरिस्पेक्टिव ऑफ कि आपकी सर्विसेज टैक्सेबल थी या एग्जाम्प्ट अगर आपकी सर्विसेज एग्जाम्प्ट थी तो फिर भी जैसे export of IT services was exempt previously अगर मैं सिंध की बात करूँ तो आपके ऊपर तब भी मैंडेटरी रिक्वायरमेंट थी कि आप ये एग्जाम्प्ट वाले जो अपने सेल्स टैक्स रिटर्न हैं ये भी आप फाइल करें along with any withholding of sales tax जो कि अगर आपको कोई सर्विसेज देता है तो। तो ऐसी सिचुएशन में आप ये रियलाइज़ करेंगे कि ये जो क्रेडिट वाली कंडीशंस हैं ये प्रीवियसली भी आपके ऊपर मैंडेटरीली अप्लाई हो रही थी। सिर्फ डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि प्रीवियसली इन कंडीशंस की नॉन फुलफिलमेंट के ऊपर आपकी जो 100 परसेंट टैक्स एग्जेम्पशन है उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं आ रहा था, लेकिन अब आएगा। अब अगर आप इनमें से किसी कंडीशन को मिस कर देते हैं तो ऐसी सिचुएशन में ये जो आपको 100 परसेंट Tax Credit है वो अब नहीं मिलेगा और आपकी जो इनकम है from export of your IT services, computer software और IT enabled services उसको टैक्स किया जा सकता है अगर इनमें से कोई कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो। मेरा मैसेज आपको ये है और इन तमाम चीज़ों को एक्सप्लेन करने का ऑब्जेक्टिव भी ये है कि यहाँ पे आप ये रियलाइज़ करेंगे कि एडिशनल बहुत ज़्यादा कम्बरसम कंडीशंस नहीं अप्लाई की जा रही हैं। ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये है कि इन तमाम इस सेक्टर को थोड़ा डॉक्यूमेंट किया जाए, एफबीआर को एग्जैक्टली ये पता चले कि इस सेक्टर की पूरी टैक्सेबल इनकम है कितनी और उसमें से कितना प्रोपोर्शन है जो टैक्स जो टैक्स लाइबिलिटी का बनता है जिसे वेव ऑफ किया जा रहा है, so that they should know as a regulator कि अच्छा ये एक सेक्टर है जिसको हम ये बेनिफिट दे रहे हैं और इतनी टैक्स एग्जेम्पशंस हैं जो कि Tax Credit के मद में हम दे रहे हैं।
So again I would say कि आपके लिए प्रॉब्लम इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ कुछ एक डॉक्यूमेंटेशन आपने करनी है। तो आप अभी भी बिना किसी परेशानी जो है वो आप हंड्रेड परसेंट अपने बिज़नेस के ऊपर ध्यान दें और इस इंटीग्रल सेक्टर को बढ़ाने की कोशिश करें और फुली आप ये कोशिश करें कि पाकिस्तान की यूथ की डेवलपमेंट हो और जो फॉरेन रिजर्व्स हैं उसकी, उसके अंदर जो है वो ग्रोथ हो और डेवलपमेंट हो। So with this message, this is Farrukh Rashid from Befiler signing off. अगर आपकी मल्टीपल रेवेन्यू स्ट्रीम्स हैं, इनकम स्ट्रीम्स हैं, या आपको अपने वेल्थ स्टेटमेंट के हवाले से कुछ क्वेश्चन हो, या आप अपनी tax liability on your income streams workout करना चाहते हो, तो आप Befiler डॉट कॉम पर साइन अप हो जाएं या हमारी ऐप को डाउनलोड करें और वहाँ पे गिवन जो नंबर है उस पर कांटेक्ट करके आप फ्री टैक्स एडवाइस लें और अपने तमाम सवालात का जवाब आप Befiler डॉट कॉम से ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी कमेंट से हमें आगाह करें और ज़रूर आप हमारे इस चैनल के साथ कनेक्टेड रहें सो that इस किस्म की और वीडियोज़ हम आप तक ले आ सकें। Thank you और अपना ख्याल रखिएगा।